नमस्कार, TheRedMike की इस प्रस्तुति में आपका स्वागत है। जनरल एम एम नारावणे, जो कि हमारे थल सेना अध्यक्ष थे, फॉर्मर आर्मी चीफ, उनकी एक किताब पेंगुइन रैंडम हाउस छाप रहा है। ये किताब है उनके जो, जो उन्होंने महसूस किया, जो उनके अनुभव थे, जो उन्होंने उसके बारे में जाना, किस तरीके से क्या-क्या चीजें सरकार में हो रही थी, अलग-अलग प्रकरण के बारे में उन्होंने बात की। जैसे अग्निवीर के बारे में वो क्या सोचते थे, उस समय क्या हो रहा था, लद्दाख के बारे में उस समय क्या हो रहा था, उनकी बातचीत क्या हुई। लेकिन ये किताब छपने से पहले ही विवाद तो नहीं कहूँगा, लेकिन इसको लेकर के कुछ संदेह प्रकट जरूर हुआ है कि ऐसा क्या लिख रहे हैं जनरल मनोज मुकुंद नारावणे। क्या वो इसमें कोई एक ऐसी चीज बताने जा रहे हैं अपने कार्यकाल के बारे में जो उनको नहीं बतानी चाहिए? आ, क्या ये चीज उन्होंने पहले ही चेक नहीं करा ली थी? क्योंकि जब भी कोई किताब लिखता है तो एक माना जाता है कि आप पहले वो दिखा दें आ, उसकी कॉपी को। अब ताजा बयान ये आ रहा है कि आर्मी, अब तो वो आर्मी अध्यक्ष नहीं है, चीफ नहीं है आर्मी के, लेकिन अभी की आर्मी, जो मौजूदा आर्मी, उनकी किताब की मैन्युस्क्रिप्ट को देख रही है कि उसमें कुछ विवादास्पद तो नहीं है, कुछ ऐसा तो नहीं है जो देश के हित का अहित कर दे। और आज एक अखबार में छपे हुए लेख के मुताबिक जनरल नारावणे का एक बयान है जिसमें उन्होंने कहा, मैंने तो मैन्युस्क्रिप्ट बहुत पहले ही दे दी थी, मेरे पास छुपाने को कुछ था नहीं। किताब के पीछे भी चार पांच लोगों का बयान आया है जिसमें बहुत सारे कुछ आर्मी के भी लोग हैं, जिसमें वो लिख रहे हैं कि वेरी इंसाइटफुल। तो ऐसे में एक सवाल ये उठता है कि क्या फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी, ये जो किताब है जो पेंगुइन रैंडम हाउस छाप रहा है जनरल मनोज मुकुंद नारावणे की, will it be able to see the light of the day? और क्या जनरल्स को या आर्मी वालों को आ, किताबें लिखनी चाहिए? हमारा तो मानना है लिखनी चाहिए, लेकिन MajGenYashMor से जानते हैं कि उनकी क्या राय है। मेजर जनरल साहब, बहुत बहुत स्वागत आपका TheRedMike में। आ, मैं आपसे सबसे पहले जानना चाहता हूं कि आ, ये जो पूरा प्रकरण हो रहा है, आ, ये जो पूरा एक आ, बवाल तो नहीं बोलेंगे, एक एक कंट्रोवर्सी भी नहीं है, लेकिन एक जो सवाल जवाब का दौर है आ, किताब को लेकर के, इससे इसको लेकर के एक बात सामने आई है कि ये छपेगी भी या नहीं, आपकी क्या राय है?
मेरी राय छपनी चाहिए, छपेगी, क्योंकि पेंगुइन बुक्स बड़ी पॉपुलर पब्लिशर्स हैं, दुनिया भर में किताबें पब्लिश करते हैं। I think international publishing house है, तो किताब तो छपनी चाहिए और मेरे हिसाब से छपेगी। You know, सेना अध्यक्ष रहे हैं, बहुत अ, अ, कोई अ, उनको अगर नहीं छपने देंगे तो भी अच्छी बात नहीं है। इससे हमारी जो है अ, ये, ये, ये पता चलेगा कि भाई एक हमारी कितनी रेस्पेक्ट है एक रिटायर्ड वेटरन के लिए जो कि हाईएस्ट रैंक तक पहुँचे और बड़ी अच्छी सर्विस रही जनरल नरवणे की। अपनी सर्विस में बहुत काम, क्वाइट कंपोज रहे हमेशा। तो किताब में ऐसा क्या है जानने की, अब क्योंकि वो पीटीआई ने रिलीज कर दिए हैं कुछ चीजें अग्निवीर और चाइना फ्रंट को लेके, दो चीजों को लेके जो है वेटरन सर्कल्स में भी और मीडिया में भी काफी कुछ आता रहा है। बट मेरे हिसाब से हम तो उत्सुक हैं, किताब की वेट कर रहे हैं, आएगी किताब तो जरूर देखेंगे।
जी, आ, तो ये जो किताब है इसमें जैसे कि आपने बताया है वो पीटीआई ने कुछ एक्सर्प्ट्स छापे हैं। एक्सर्प्ट्स का मतलब ये हुआ मेजर जनरल मोर, जैसे कि हम जानते हैं, आप तो जानते ही हैं, लेकिन कुछ दर्शक उनको ये बता दें कि पूरी किताब के बारे में जिक्र ना करके किताब में ऐसा ऐसा हो सकता है तो उसके कुछ अंश मीडिया में रिलीज किए गए कि आ, लोगों के बीच में जागरूकता और उत्सुकता बढ़े, थोड़ी क्यूरियोसिटी जगे कि क्या है। आ, आपको लगता है इसी से एक एक अलर्ट हो गई जो हमारा सिस्टम है कि भाई ऐसा क्या है? क्योंकि ये सब्जेक्ट्स आप देखिए, एक तो अग्निवीर जिसमें उस किताब के एक्सर्प्ट के हिसाब से उन्होंने लिख दिया it was a bolt out of the blue, मतलब अनएक्सपेक्टेड था। और दूसरी चीज लद्दाख के बारे में वो लिख रहे हैं जो कि चाइना बॉर्डर है, जो कि थोड़ा सा हमेशा से ही तनावपूर्ण रहा था, खासतौर से अभी हाल फिलहाल तो बिल्कुल ही रहा। तो आपको लगता है कि इन दोनों चीजों की वजह से सिस्टम में, महकमे में, में एक बात ये फैली कि जरा देखें तो कि क्या है इसमें?
देखो ये आई थिंक ये इनिशियली जब भी पेंगुइन बुक्स ने, जो भी पब्लिशर है उन्होंने सोचा होगा ये एक मार्केटिंग टूल था ये इनिशियली, क्योंकि किताब कोई फेमस लोग किताब लिखते हैं तो चाहते हैं उसकी, उसके बारे में जिज्ञासा बढ़े, उत्सुकता बढ़े, किताब अच्छी सेल हो, उसकी पहले से इतनी पब्लिसिटी करी जाए, जैसे पिक्चरों की होती है या बाकी चीजों की होती है। तो मुझे लगा उन्होंने सोचा ये दो चार हम एक्सेप्ट रिलीज कर देते हैं तो उससे जो है लोगों में एक डिबेट, एक उत्साह, एक वो हो जाएगा, तो बुक को और मिल भी है, वो बुक को पब्लिसिटी मिल गई है। शायद नहीं तो इतनी बुक को इतनी पब्लिसिटी नहीं मिलती, क्योंकि हमारे यहाँ संकेत हमारी फौज में बहुत कम रिटायर्ड लोग किताबें लिखते हैं, आर्मी चीफ तो बहुत ही कम, और लिख भी दी तो कोई एक
ऐसा क्यों मेजर जनरल?
आई थिंक देखो सर्विस में हमें बहुत रेस्ट्रिक्शंस के साथ रहना पड़ता रहा है, तो हमारा हम आर्टिकल भी लिखना चाहते हैं सर्विस में तो उसको आपको भेजना पड़ेगा पहले अप्रूवल के लिए आर्मी हेडक्वार्टर तक, फिर वहां उसको तब तक हो सकता है वो मुद्दा ही पुराना हो जाए और आपने जिस जोश से लिखा है या कोई उसमें कह दे ये लाइन ठीक नहीं है, ये इसमें हमारी इमेज ना कहीं पे उस पे कोई आंच ना आ जाए, या ये बात आपने कैसे लिख दी, या तो ये तो आपको अपनी सर्विस में आपके कार्यकाल में आपको पता था आपने क्यों लिख रहे हो। तो इस तरीके से ना थोड़ा एक रेस्ट्रिक्टिव एटमॉस्फेयर है जो कि लिखने के लिए एंकरेज नहीं करता है। जबकि हम पूरी सर्विस से चाहते थे कि लिखना चाहिए लोगों को, we must encourage, because reading और राइटिंग जो है ना ये बहुत जबरदस्त एक लीडर के लिए जरूरी है, इन दोनों परस्यूट्स में इन्वॉल्व रहना। तो इसलिए शायद लिखते नहीं है, और जब रिटायर हो जाते हैं फिर शायद कि क्यों कंट्रोवर्सी करी, या वो इतनी इतना उत्साह नहीं रहता है कि चलो हम भी अपने मेमोयर्स लिखें, बट लिखे हैं कुछ मेमोयर्स, बट इसका इंतजार था क्योंकि ये ऐसे कार्यकाल में चीफ थे जब दो बड़े चीजें हुई, एक तो गलवान क्लैशेस इतने साल के बाद 62 के बाद पहली बार चाइना के साथ वायलेंस हुआ, हमारे 20 सैनिक किल्ड इन एक्शन हुए इस लड़ाई में, एक commanding officer killed in action है इसमें वीरगति को प्राप्त हुए, और बहुत जो है टेंशन अभी भी है ईस्टर्न लद्दाख में। तो इसको लेके नेचुरली देश में विदेश में हम सब जानना चाहते हैं, या जो लोग नहीं थे उन जानना चाहेंगे क्या हुआ। और अग्निवीर आपको पता ही है कैसे नौजवानों को इस स्कीम के आने से कितनी बड़ी ठेस पहुंची है, खास तौर पे ग्रामीण बहुल इलाकों में इसको बहुत ज्यादा अभी भी लोगों के दिल में दर्द है इस स्कीम को लेके। तो दोनों चीजें इंटरेस्टिंग हैं इस किताब के अंदर।
मेजर जनरल मोर, मैं पहले आपसे ये जानना चाहता हूं कि आपकी क्या राय है अग्निवीर को लेकर?
मेरी राय तो बहुत संकेत पहले दिन से सही है, और मैंने कभी इसके मामले में मैंने अपने करेज ऑफ कन्विक्शन जो मुझे फौज में सिखाया उसी हिसाब से बात की है। मैंने तो इस स्कीम का काफी विरोध किया है, इसके बारे में बहुत कंस्ट्रक्टिवली बहुत ऑब्जेक्टिवली मैंने बातें की हैं। मैं देखो हम मैं टोटली हम अपॉलिटिकल हैं, हमें सिर्फ देश की फौज, देश की सुरक्षा, देश के नौजवान, और अब मैं पढ़ाता हूँ और गांव देहात से जुड़ा हुआ हूँ, निकलता हूँ, मिलता हूँ, लाखों लोग मुझे फॉलो करते हैं, तो मेरे को ये ये मुझे महसूस हुआ, बहुत मुझे झटका लगा जब ये स्कीम आई। लोग मिलते थे मुझे सोशल मीडिया पे वीडियो भेजते थे, रोते थे, सर कुछ करिए, हमारी इतने सालों की मेहनत बर्बाद हो गई। और ज्यादा दुख मुझे संकेत उनका जो कि ना बेचारे बिल्कुल जिन जो दरवाजे के अंदर जाने ही वाले थे ट्रेनिंग के लिए, जिनका सिर्फ अपॉइंटमेंट लेटर आना बाकी था, या किसी का एक आधा कोई टेस्ट बचा हुआ था, या मेडिकल बचा हुआ था, मतलब लाखों बच्चे ऐसे थे एयरफोर्स, आर्मी, नेवी, और उनको बताया भी नहीं गया।
हम्म।
दूसरी चीज ये थी, देखो ये नौजवान हमारे देश के, इनके लिए और खासतौर गांव देहात के, ये कोई वकील नहीं कर सकते, इनको इतना पता नहीं है, ये वहीं दौड़ते रहते हैं इतनी प्रैक्टिस कर करके। तो इनको ये बोला गया पूरे तीन साल ये बताया गया, रक्षा मंत्री ने खुद कई बार कहा उनको, जब यूपी के election चल रहे, बच्चे जाते थे हर रैली में, कहते कोई बात नहीं, अभी ये एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन के वजह से हो नहीं पा रही है, कोविड की वजह से भर्ती होगी, ऐसे बहुत उन्होंने कभी लिखा भी है कई जगह पे।
वादे दिए।
तो इसलिए अग्निवीर को लेके तो मुझे खासतौर पे वो है, उनको आप ले आते, उसके बाद स्कीम को एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे जो इनिशियल था हजार दो हजार लोगों को ले आते, फिर उसको टेस्ट करते।
हाँ।
ऐसी कोई जल्दी नहीं है। रिक्रूटिंग पैटर्न जो सदियों से चला आ रहा है उसको एक झटके में चेंज करने की ऐसी कोई मुझे जरूरत थी नहीं, ना ही फौज को मुझे लग रहा था कोई ऐसी जरूरत थी। तो अग्निवीर के मामले में मैं बहुत सपाट ढंग से कई बार अपनी राय दे चुका हूँ, बहुत ही कंस्ट्रक्टिव तरीके से, कि अभी भी वक्त है हमारे पास, हम इसको रिवर्स कर सकते हैं, 75-25 कर सकते हैं, 50-50 कर सकते हैं, या इसको एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे फीडबैक ले सकते हैं यूनिट से कि वो कैसा महसूस करे। देखो फाइनली सिपाही वहीं पे चाहिए ना जहाँ कटिंग एज है, और उनसे पूछना चाहिए कि आपकी क्या राय है इसके बारे में, जो अग्निवीर जो नौजवान इस 4 साल के लिए आ रहे हैं।
आपको लगता है मेजर जनरल यही सब कुछ बातें उन उस किताब में आ जाती हैं, क्योंकि जब उसका एक अंश ये बता रहा है कि वो एक्सपेक्टेड नहीं था, अनप्रेसिडेंटेड था, bolt out of the blue, जिसका हिंदी का एक रफ अनुवाद जो है वो होगा अचानक से एक झटका लगा।
हम्म।
आ, आपको लगता है कि यही एक ऐसी चीज थी जो सरकार को ये लग रहा था कि इसके बारे में चर्चा ना हो, क्योंकि दोबारा चर्चा होने लगेगी, हो सकता है लोग फिर सवाल उठाने लगे, फिर कुछ बवाल कट जाए। उस समय जिस तरीके से एक एक आंदोलन नुमा रूप ले रहा था, लेकिन फिर बाद में वो सब लोग भर्ती के लिए चले गए।
हाँ देखो, सबसे ज्यादा इंटरेस्ट इनफैक्ट जो उन्होंने चाइना फ्रंट के बारे में लिखा है, उनकी रक्षा मंत्री से रात को क्या बात हुई और वो कैसे अकेले कमरे में बैठे थे और लड़ाई होने वाली थी, वो वाला पोर्शन को कम मीडिया ने उठाया और कम लोगों ने, क्योंकि उसको इतना अब लोग चल आगे निकल चुके हैं उस चीज से।
हाँ।
और हमारे देश में सामरिक इश्यूज पे, स्ट्रेटेजिक इश्यूज पे दूसरे देश इतना होता भी नहीं है, चर्चा हो, करते भी नहीं, हमको इन्फॉर्म डिबेट होती नहीं है। बट अग्निवीर को लेके क्योंकि अभी भी नौजवान इस आस में बैठे हैं कि शायद
पर मेजर जनरल यश मोर, देखिए देखिए अग्निवीर तो इसलिए भी ज्यादा चर्चा में आता है क्योंकि वो गांव-गांव, घर-घर में कहीं ना कहीं किसी ना किसी को अफेक्ट कर रहा है ना, इसलिए भी चर्चा में ज्यादा आता है, उत्सुकता बढ़ती।
हम्म। इसीलिए, इसीलिए चर्चा में ज्यादा आया और उसको फिर मीडिया ने उठाया, शायद फिर हिंदी मीडिया ने भी उसको उठाया, तो फिर वो अंश पढ़े हम लोगों ने, तो उसके बाद दोबारा से ये इंटरेस्ट आया कि शायद कहीं पे सरकार सोच ले कि शायद बच्चे अभी भी लिखते रहते हैं, बात करते रहते हैं कि हमारी ये जो है रिक्वायरमेंट है कि हमारे को पुरानी भर्ती लागू कर दो या इसमें कुछ चेंज किया जाए। तो इसलिए अग्निवीर का मुद्दा, और ये बात आपने सही की, bolt of the bolt from the blue, specially air force navy के लिए, मैं आज तक ये बात समझ नहीं पाया हूँ। मैंने पुराने नेवी चीफ से भी बात की थी कुछ दिन पहले, वो कहते हैं नेवी कैसे करेगी ये, मतलब क्योंकि नेवी और एयरफोर्स में तो हर शख्स टेक्निकल है, वहां ये जनरल ड्यूटी जो हम जीडी कहते हैं, जो हमारे सिपाही होते हैं, उसके लिए कोई स्कोप ही नहीं है। और एक एक टेक्नीशियन को ट्रेन करने में भी सात आठ नौ साल लग जाते हैं और बहुत ही क्रिटिकल इक्विपमेंट है एयरफोर्स और नेवी का, बहुत क्रिटिकल है। हमारी शिप्स हैं, हमारे जहाज हैं, हेलीकॉप्टर्स हैं, रडार सिस्टम्स हैं, मिसाइल डिप्लॉयमेंट है, सिक्योरिटी है, हम उसमें चांस ले नहीं सकते। हमें बिल्कुल बेस्ट ऑफ द बेस्ट चाहिए और उसको बहुत एक सिस्टमेटिक तरीके से फौज जो है ट्रेनिंग कराती है, चाहे वो सिपाही हो चाहे अफसर हो, उनकी उस दर्जे तक लाने के लिए। तो ये मेरे को समझ नहीं आया कि एयरफोर्स और नेवी ने क्यों, और उसने जनरल नारावने ने उसका जिक्र भी किया इस जो भी पीटीआई के हवाले से जो खबरें आई किताब के बारे में, उसके बारे में उन्होंने बात भी की।
जी आ, कुछ चीजों पर अब स्पेसिफिक होकर के बात करते हैं। सबसे पहली बात तो आ, चाइना वाली बात पर जो आपने बोला कि वो बहुत जरूरी बात थी, लेकिन सामरिक मुद्दों पर जरा कम रुचि रहती है। मेरा तो मेजर जनरल मोर ये मानना है कि ऐसा नहीं है, भारत जो है वो सामरिक मुद्दों को बहुत ही बहुत ही खास दर्जा देता है, क्योंकि लोगों से जब हम इंटरैक्ट करते हैं गली मोहल्ले में तो उनको इंटरेस्ट है। हाँ, सही जानकारी के अभाव में हो सकता है गलत तरीके से इंटरेस्ट जगे, लेकिन वो सही बात जानना बहुत जरूरी है।
हम्म।
ऐसे में आपको लगता है कि जब एक कोई किताब में ये लिख करके आएगा कि दो लोगों के बीच में, डिफेंस मिनिस्टर और जो आर्मी चीफ है उनके बीच में आपस में क्या बात हुई, ये हमारी नेशनल सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज कर सकता है कि आपके जो दुश्मन हैं वो आ, इसको आपकी रणनीति कैसी थी, आ, या फिर अगर स्टेट ऑफ कंफ्यूजन था, या फिर क्या बातचीत हो रही थी, आ, वो पहले ही जान जाए, much before the declassification of documents, क्योंकि ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है।
पता नहीं अभी नहीं, ज्यादा पुरानी नहीं है, लेकिन वो बहुत समझ, देखो आप प्लीज ग्रांट की वो चीफ रहे, उससे पहले वो आर्मी कमांडर थे, कोर कमांडर थे, तो वो जो उन्होंने उतना ही लिखा होगा जितना वो समझते हैं कि पब्लिक डोमेन में आना चाहिए।
हाँ,
तो this बेनिफिट ऑफ डाउट जो है must be given to general Naravane.
आ सकता है, बहुत खूब।
ये हम एक मिनट में रिटायर हो गए तो इसका मतलब उनको क्या अपने देश की, अपनी फौज की, अपनी वर्दी की, अपनी जहां इन्होंने चालीस साल से ऊपर कैरियर दिया, उसको कैसे हम नजरअंदाज कर सकते हैं। तो आ, मैं तो ये रिस्पेक्ट करता हूं। देखो आ, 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 उन्होंने जो लिखा होगा सोच के समझ के लिखा होगा कि इतना आना चाहिए, तो सारा नहीं बताया होगा नेचुरली। तो पहली बात तो ये है। दूसरी बात, जहां आके ये थोड़ा सा टेक्निकल कह लो या वो जाता है कि भाई जो हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं लिखने के बारे में, उसमें थोड़ा सा ये कहीं ना कहीं है कि भाई जब आप ऑफिस में थे और जो चीजें आपके संज्ञान में थी, जो चीजें आपके अधीन थी, आपको पता था, उसके बारे में आप लिखने से पहले जो है सरकार से परमिशन ले लें। तो वहां जाके ये, ये मुझे थोड़ा सा लगता है कि हो सकता है दो एक, एक उन्होंने आया कि उन्होंने बुक भेजे हुए काफी टाइम हो गया है, तो वो एक इशू है। बट I am sure उसमें ऐसी कोई बात नहीं लिखी होगी जिससे कि हमें आ, हमारे देश की कोई सीक्रेट लीक हो जाएगी या कोई हमारी सिक्योरिटी लीक हो जाए, ऐसा ऐसा एक फॉर्मर आर्मी चीफ से एक्सपेक्ट करना या किसी भी किसी भी फौजी से, किसी भी वेटरन से, I am sure we all are very.
हम्म।